हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास नाइन्थ जिसका सब्जेक्ट है mathematics, इसकी वर्कशीट नंबर सिक्स समझाऊंगी, जिसकी डेट है हमारे पास 16 जुलाई। आज की वर्कशीट में भी हम एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन इसके बारे में ही जानेंगे, लेकिन आज का टॉपिक है हमारे पास फैक्टराइजेशन ऑफ एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। तो आज हम जो हमने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन अपनी लास्ट वर्कशीट में सीखी थी ना, आज हम उसका फैक्टराइजेशन करना सीखेंगे। ठीक है, देखो होता क्या है, यहाँ पर लिखा हुआ है factorization of an algebraic expression means writing the expression as a product of factor. तो फैक्टराइजेशन का मतलब क्या है, जो भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आपके पास है उसको आप कैसे एक्सप्रेस करो, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स, उसके फैक्टर की फॉर्म में उसे एक्सप्रेस करो। ठीक है, यहाँ पर है algebraic expression can be factorized using the common factor method, regrouping terms together and also by using algebraic identities. अब आप एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को कैसे फैक्टराइज कर सकते हो, कई सारे तरीके होते हैं। जैसे आप कॉमन फैक्टर मेथड यूज कर लो, मतलब अगर उसमें कुछ चीज़ कॉमन आ रही है तो आप कॉमन लेके उसे फैक्टराइज कर सकते हो। रीग्रुप, आप ग्रुप बना सकते हो, जैसे फोर टर्म्स है तो दो दो टर्म्स का ग्रुप बना के उनमें कॉमन ले सकते हो। फिर या फिर आप क्या कर सकते हो, कोई एल्जेब्रिक आइडेंटिटी आपकी लग रही है, जैसे कि हमने लास्ट क्लास में सीखी थी ना आइडेंटिटीज, तीन चार आइडेंटिटीज हमने सीखी थी, तो आप वो यूज करके भी फैक्टराइज कर सकते हो। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। देखो आपको एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दे रखा है, ये रहा, तो इसमें आपको पता है कि दो टर्म है, है ना, दो टर्म। अब टर्म आपको पता चल गई होंगी कि टर्म क्या होती है और फैक्टर क्या होती है। मैंने आपको लास्ट वर्कशीट में, वर्कशीट नंबर फाइव में भी एक क्वेश्चन दिया था जिसमें मैंने आपको बोला था कि आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इसमें कितने टर्म है, और बहुत सारे बच्चों ने वो कमेंट करके बताया भी मुझे और बिल्कुल सही आंसर दिया। तो इसका मतलब टर्म तो अब आपका क्लियर है कि टर्म क्या होती है। तो दो टर्म है, अब आपको इसे फैक्टराइज करना है। तो कैसे आप इसे फैक्टराइज करोगे, देखो यहाँ लिखा है सेम वही लिखा हुआ है जो एग्जाम्पल यहाँ पर जो एक्सप्रेशन है वही यहाँ लिखा है। फैक्टराइज करोगे कैसे, देखो आप यहाँ पर देखो इस टर्म में और इस टर्म में आपको कुछ कॉमन दिख रहा है। कॉमन का मतलब होता है जो दोनों ही टर्म में हो। तो आप देख रहे हो ए यहाँ पर भी और यहाँ पर भी है, बी भी और सी भी है। अब बात आती है कि कॉमन लें कैसे, तो देखो यहाँ पर आपके पास ए स्क्वायर कॉमन है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक ही बार ए है। तो कॉमन का मतलब होता है जो दोनों में हो, तो दोनों में एक एक बार ए तो है ही ना, तो एक ए हम यहाँ से कॉमन ले लेते हैं। अब बात आती है बी की, तो देखो बी फर्स्ट वाली टर्म में अगर आप देखो तो बी एक ही बार लिखा हुआ है, और अगर आप सेकंड वाली टर्म में देखो तो बी दो बार लिखा है। तो एक बार तो दोनों में ही है ना, तो हम एक बार बी भी ले लेते हैं, और सी दोनों में एक एक बार लिखा है तो हमने एक बार सी ले लिया। क्लियर है? अब बचा क्या अंदर, तो देखो थ्री, ये तो हमने बाहर नहीं लिखा तो वो एज it is बचा हुआ है। अब देखो यहाँ पर है ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर को आप दो बार ए लिख सकते हो, लिख सकते हो ना आप। पता है अगर आपको ऐसे क्लियर नहीं होता है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो।
ए दो बार था, दो बार लिख दिया, बी एक बार था, एक बार, ऐसे यहाँ पर ये तो आपको आता है लिखना। अब आप कॉमन ले सकते हो, एक बार ए बी सी कॉमन ले लिया तो यहाँ थ्री बचा, एक ये वाला ए बचा, ये वाला ए तो बाहर ही ले गए थे हम, बी भी बाहर ले गए और सी भी बाहर ले गए, तो ये नहीं लिखेंगे। फाइव बचा, ए एक ही है और एक ही ए हम बाहर भी ले गए थे तो ये नहीं लिखेंगे। बी दो बार है, एक बार बाहर ले गए थे, एक बार बच गया है, एक बार क्रॉस कर दो, सी बाहर चला गया तो यहाँ नहीं आएगा, ये लो। तो आप ऐसे भी लिख सकते हो अगर आपको ऐसे क्लियर नहीं होता कि क्या हमें कॉमन लेना है। कई बच्चों को डाउट रहता है कि नहीं समझ में आ रहा ए स्क्वायर है ए है, तो ए स्क्वायर कॉमन लेना है या ए कॉमन लेना है, तो आप ऐसे करके लिख के कीजिएगा। क्लियर है? अब आगे आपको फैक्टराइज करना, चलिए अब कुछ और एग्जाम्पल्स देखें। तो देखो यहाँ पर आपसे कह रहे हैं फैक्टराइज द एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, फिर आपको एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दे रखी है, लेकिन इसमें आप ध्यान से देखो आपको चार टर्म्स दे रखे हैं, टोटल चार है। कैसे फैक्टराइज करोगे अब आप इसे? तो आप क्या करो, जो ये आपने चारों टर्म्स लिखी हैं आप इनका ना ग्रुप बना लो। ग्रुप मतलब क्या होता है, इन्हें रीग्रुप कैसे करो, ऐसी कोई सी दो टर्म्स को आप एक साथ लिख लो जिसमें कुछ ना कुछ कॉमन आ रहा हो। तो अगर आप यहाँ देखो तो यहाँ सिक्स एक्स क्यूब था और यहाँ सिक्स वाई क्यूब था, इन दोनों में तो कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा, नहीं आ रहा ना, तो आप फिलहाल इनका ग्रुप मत बनाना क्योंकि इसमें कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा। अब एक्स क्यूब के साथ कोई एक ऐसा नंबर लो जिसमें कुछ कॉमन हो, तो ये दो ले लूँ, इसमें दोनों में एक्स स्क्वायर मुझे कॉमन मिल जाएगा और इन दोनों का पेयर ले लेती हूँ। पर एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब भी आप रीग्रुपिंग करते हो तो सिर्फ आप टर्म्स को आगे पीछे करोगे, उनके साइन को आगे पीछे नहीं करोगे, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर बताती हूँ आपको, देखो हमने एक ये पेयर लिया और एक ये, तो देखो माइनस का था ना यहाँ पर, तो मैं इसको माइनस के साथ ही लेके आई हूँ, ठीक है। ऐसे ये लिख दिया और माइनस का एक्स वाई स्क्वायर। कई बच्चे क्या करते हैं, ये माइनस का साइन यहीं छोड़ देते हैं और सिक्स एक्स स्क्वायर वाई को प्लस के साइन के साथ लिख देते हैं, वो गलत हो जाएगा आपका। इसलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ क्योंकि आपको पता है आपके पास एनसीईआरटी में चैप्टर नंबर टू में एक्सरसाइज 2.5 और 2.4 इसी पे ही बेस्ड है। हमने ये दोनों ही एक्सरसाइज एनसीईआरटी से कर रखी है, जिन बच्चों ने अभी तक नहीं की है मैं लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से कर लीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बिल्कुल अच्छे से समझिएगा, ठीक है। अब इन दोनों में से आपको पता चल रहा है एक्स स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो अंदर यहाँ पर क्यूब था, दो बार एक्स तो बाहर चला गया, एक बार बचा, माइनस का सिक्स वाई क्योंकि एक्स स्क्वायर बाहर चला गया था। इन दोनों में से वाई स्क्वायर कॉमन आ रहा है, आ रहा है यहाँ पर वाई स्क्वायर कॉमन, तो यहाँ लिख देते हैं वाई स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या बचा, एक सिक्स वाई बचा और यहाँ एक एक्स बचा। अब अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पर तो इन दोनों में सिर्फ एक ही फर्क है साइन का। या तो आप इस टर्म को पहले लिख लो और इस टर्म को बाद में लिख दो, लेकिन ये तो याद करने वाली बात हो गई ना कि पहले ये टर्म लिखे फिर ये, नहीं, आप जैसे मर्जी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। अब आप देखो साइन का फर्क है, कोई बात नहीं, साइन चेंज हो जाएगा। कैसे? देखो आप क्या करो, इस पूरे ब्रैकेट से माइनस बाहर ले लो। जैसे ही माइनस बाहर लोगे ये टर्म अंदर की आगे पीछे हो जाती है, अपना प्लेस चेंज कर देती है। इसे बोलते हैं माइनस को कॉमन लेना। अब आप नाइन्थ क्लास में आ गए हो तो आपको ये छोटी छोटी चीजें भी आनी चाहिए। नेक्स्ट ईयर बोर्ड है आपका, इसीलिए, ठीक है। तो माइनस कॉमन ले लिया, अब तो सेम हो गई टर्म्स, आंसर सेम वही आने वाला है, x square minus y square और क्या आएगा यहाँ पर एक्स माइनस सिक्स वाई। अब इसमें आइडेंटिटी लग रही है a square minus b square की, a plus b a minus b. Answer clear हुआ। एग्जाम्पल माइनस कॉमन लेना आया आप लोगों को। तो जब भी दोनों ब्रैकेट में नंबर सेम हो, सिर्फ साइन का फर्क हो रहा हो, तो आप क्या करो, उसमें से माइनस को बाहर निकाल लो। बाहर निकालने का मतलब है जो साइन यहाँ पर है, जैसे यहाँ प्लस था तो वो पलट जाएगा, माइनस हो जाएगा। इन केस अगर यहाँ माइनस होता है तो क्या हो जाता, प्लस हो जाता। क्लियर? अभी भी अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके आप पूछ लीजिएगा। वैसे लगता है मुझे आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। चलिए एग्जाम्पल नंबर थ्री पे आते हैं। फैक्टराइज करना है यहाँ भी x square plus six x plus eight. इसमें देखो आप मिडल टर्म स्प्लिट लगा सकते हो। मिडल टर्म स्प्लिट का मतलब होता है बीच वाली टर्म को स्प्लिट करना, इस तरीके से कि जब आप प्लस माइनस करो ना तो बीच वाली टर्म ही है, लेकिन जब आप मल्टीप्लाई करो उन दो टर्म्स को जिनमें आपने स्प्लिट किया है तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन है, फर्स्ट और लास्ट वाली टर्म का, मतलब कि एट एक्स स्क्वायर आना चाहिए। तो ऐसे कोई से दो नंबर्स आपको लेने हैं कि प्लस माइनस करके तो सिक्स एक्स आ जाए और मल्टीप्लाई करके एट एक्स स्क्वायर आ जाए। तो फोर और टू ले लेती हूँ, फोर टू या एट भी होता है मल्टीप्लाई करूंगी तो, और फोर प्लस टू सिक्स भी होता है। तो मैं इसको लिख सकती हूँ एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस का टू एक्स प्लस का एट। तो देखो फोर एक्स में टू एक्स प्लस करोगे तो सिक्स एक्स ही आएगा, और फोर एक्स को टू एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो एट एक्स स्क्वायर ही आएगा, है ना। इन दोनों का पेयर, इन दोनों का पेयर, यहाँ से एक्स कॉमन लिया तो यहाँ एक्स प्लस फोर बचा, यहाँ से टू कॉमन लिया तो एक्स प्लस फोर बचा अंदर, आ रहे हैं ना दोनों ब्रैकेट सेम, तो एक्स प्लस टू और एक्स प्लस फोर, ये मेरा क्या आ गया यहाँ पर आंसर आ गया। क्लियर एग्जाम्पल। चलिए फोर्थ वाले एग्जाम्पल पे आते हैं। ये आपको वही स्टेप्स लिखे हुए हैं, ठीक है, मैंने रीड नहीं किए, मैंने आपको समझा दिए हैं। रीग्रुपिंग कैसे करना है आपको, कॉमन कैसे लेना है, यही सब लिखा है यहाँ। क्लियर है? चलिए एग्जाम्पल नंबर फोर देखते हैं, सिंप्लीफाई करना है। तो देखो जो ऊपर वाला न्यूमरेटर है इसमें आप मिडल टर्म स्प्लिट लगा सकते हो क्योंकि इसमें तीन टर्म है, तो आप बीच वाले टर्म को स्प्लिट कर सकते हो। हाँ, एक और चीज मैं आपको क्लियर करूं, मिडल टर्म स्प्लिट लगती कब है? जब तीन टर्म होती है ना तो आप उसे फैक्टराइज करने के लिए मिडल टर्म स्प्लिट लगा सकते हो, ठीक है। चार टर्म में कभी भी मिडल टर्म स्प्लिट नहीं लगती क्योंकि उसमें मिडल कोई टर्म ही नहीं होती।
ठीक है, चलिए अब इसमें क्या करते हैं, दोबारा मिडल टर्म स्प्लिट लगाते हैं। तो देखो प्लस माइनस यहाँ मैं साइड में लिख रहा हूँ, प्लस माइनस करके तो फोर एक्स आना चाहिए और मल्टीप्लाई करके थ्री एक्स स्क्वायर आना चाहिए, है ना, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन होना चाहिए ना। तो कौन सा नंबर ले, तो दो नंबर ले लेते हैं, three x plus x. Three x में वन एक्स प्लस करेंगे तो यही तो आएगा फोर एक्स, और मल्टीप्लाई करके थ्री एक्स स्क्वायर भी आ जाएगा। नीचे वाला फिलहाल मैंने ऐसे ही लिख दिया है। अब इन दोनों का एक पेयर और इन दोनों का एक पेयर, ठीक है ना। यहाँ से मैंने x कॉमन लिया तो यहाँ x प्लस थ्री बचा। अब देखो इस वाले पेयर में कुछ कॉमन नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, नहीं आ रहा तो आप वन कॉमन ले लो तो अंदर x प्लस थ्री रह जाएगा। अब नीचे देखो आपके पास सिक्स एक्स प्लस एटीन है, आप यहाँ से सिक्स कॉमन ले सकते हो तो x प्लस थ्री बचेगा। क्लियर। अब एक आपके पास फैक्टर हो गया x प्लस वन, एक हो गया x प्लस थ्री और यहाँ आ गया x प्लस थ्री और ये सिक्स ऐसी है, ये इससे कट हो जाएगा। फाइनली आपका आंसर क्या आ जाएगा, x plus one upon six. Clear हो गया एग्जाम्पल फोर। देखने में लग रहा था सिंप्लीफाई है तो शायद थोड़ा मुश्किल हो, लेकिन ये आसान है, ठीक है। चलिए करें प्रैक्टिस क्वेश्चन स्टार्ट हम अपने। तो क्वेश्चन नंबर वन पे हम यहाँ पर हैं, कह रहे हैं factorise the following algebraic expression. बहुत आसान है, देखो फर्स्ट वाले में आपसे कह रहा है eight x y cube minus six x square y square. देखो दो टर्म है, मिडल टर्म स्प्लिट तो आप नहीं लगा पाओगे क्योंकि उसके लिए तीन टर्म चाहिए। ऐसा करते हैं जो इसमें कॉमन आ रहा है वो ले लेते हैं। तो एट और सिक्स में कुछ कॉमन है, बिल्कुल कॉमन है टू, क्योंकि ये दोनों नंबर ही टू की टेबल में आते हैं, आते हैं नहीं आते। अब यहाँ एक्स वाई क्यूब है, यहाँ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है, तो दोनों में एक एक एक्स तो मुझे दिख ही रहा है, तो मैं एक एक्स कॉमन ले लेती हूँ। और दोनों में दो दो वाई दिख रहे हैं क्योंकि यहाँ वाई क्यूब है और यहाँ वाई स्क्वायर है, तो दो दो वाई तो है ही ना, तो वाई स्क्वायर ले लेते हैं। अब फाइनली अंदर क्या बचा, देखो यहाँ पर एट था, टू बाहर आ गया तो फोर अंदर बचेगा क्योंकि टू फोर जा एट होता है। एक ही एक्स था, वो एक्स तो बाहर चला गया, वाई यहाँ पर तीन बार है, क्यूब का मतलब तीन बार ही तो हुआ, दो बार तो आपने बाहर ही लिख दिया तो एक बार बचा, ठीक है। अब सिक्स में से टू बाहर चला गया तो थ्री बचा क्योंकि टू थ्री जा सिक्स होता है। एक्स स्क्वायर दो बार एक्स है, एक बार एक्स तो बाहर चला गया, एक ही बार बचा। वाई स्क्वायर दो, पूरा का पूरा वाई स्क्वायर बाहर ही है, कॉमन है तो कुछ नहीं बचा। यही आपका आंसर है। क्लियर। चलिए सेकेंड पार्ट देखते हैं। तो two a b square plus a square minus two a square b minus b square, ये है आपके पास। चार टर्म्स हैं तो मिडल टर्म स्प्लिट तो नहीं लगेगा। आप ऐसा करो इसे रीग्रुप कर लो। अब रीग्रुप करें कैसे वो भी तो देखना पड़ेगा, है ना, रीग्रुप करने के लिए। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर इन दोनों का एक पेयर ले लेते हैं, a square minus b square का, क्योंकि मुझे देख के पता चल रहा है इसमें आइडेंटिटी लग रही है, तो फिर मैंने सोचा इसका एक ही पेयर ले लेते हैं, ठीक है। और क्या करते हैं, इन दोनों का एक पेयर ले लेते हैं।
क्लियर है यहाँ तक? अब क्या करेंगे यहाँ पर, यहाँ तो आइडेंटिटी लग रही है ए प्लस बी और ए माइनस बी की। अब यहाँ से कुछ कॉमन आ रहा है इस वाले पेयर में से, बिल्कुल आ रहा है। एक तो दोनों में से टू कॉमन आ रहा है मेरे पास, एक दोनों में ए भी दिख रहा है मुझे, एक दोनों में बी भी दिख रहा है, ठीक है। चलिए अंदर देखते हैं, टू तो बाहर चला गया, यहाँ पर ए स्क्वायर है, दो बार ए है, एक बार ए तो बाहर चला गया, एक बार अंदर बचा, बी तो पहले ही एक ही था और एक बार वो बाहर ही चला गया। फिर अब देखो यहाँ पर माइनस है तो जो ये प्लस का साइन है ना, ये चेंज होके माइनस बन जाएगा। हमेशा याद रखना जब भी ब्रैकेट के बाहर माइनस होता है तो अंदर का साइन चेंज होता ही होता है, ठीक है। अभी इसमें से देखते हैं, टू तो बाहर चला गया, ए भी बाहर चला गया, बी यहाँ दो बार था, एक ही बार तो बाहर गया, एक बार अंदर बचा है। क्लियर। अब आप देखो ये पूरी एक टर्म है और ये पूरी एक टर्म है, इसमें से भी ए माइनस बी एक बार कॉमन आ रहा है, ठीक है। तो अंदर क्या बचा आपके पास, यहाँ पर तो ए प्लस बी बचा और यहाँ पर क्या बचा, टू ए बी बचा। क्लियर है, यही आपका यहाँ पर आंसर है। क्लियर। चलिए थर्ड वाला पार्ट देखते हैं। यहाँ पर एक बार ऊपर से पहले पार्ट लिख लेते हैं। X square plus eight x plus twelve है, ये है आपके पास। तो तीन टर्म है, आप इजीली मिडल टर्म स्प्लिट कर पाओगे इसमें, है ना। तो मिडल टर्म स्प्लिट इस तरीके से करनी है, एट एक्स को दो पार्ट्स में डिवाइड करना है कि प्लस माइनस करके तो एट एक्स ही आए, अब मल्टीप्लाई करके इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन आना चाहिए, मतलब कि ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आना चाहिए। तो ऐसे कौन से दो नंबर लें कि जो हो जाए, सिक्स और टू ले लेते हैं क्योंकि सिक्स टू जो ट्वेल्व भी होता है और सिक्स प्लस टू एट भी होता है, है ना। तो एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स प्लस का टू एक्स प्लस का ट्वेल्व, आप टू एक्स पहले और सिक्स एक्स बाद में भी लिख सकते हो, एक ही बात है, ठीक है। इन दोनों का एक पेयर और इन दोनों का एक पेयर, यहाँ से x कॉमन लिया तो x प्लस सिक्स बचा, यहाँ से टू कॉमन लिया इस पेयर में से तो x प्लस सिक्स बचा। क्लियर। तो यहाँ पर x प्लस टू एक फैक्टर आ गया और x प्लस सिक्स, लो हो गया ये फैक्टराइज, ठीक है। थर्ड पार्ट कंप्लीट। चलिए फोर्थ पार्ट पे आते हैं। तो फोर्थ पार्ट यहाँ से देख लेते हैं। आपके पास है x square plus ten x plus sixteen, तीन टर्म है, इसमें भी आप इजिली मिडल टर्म स्प्लिट लगा सकते हो। तो टेन एक्स बीच की टर्म है, इसको दो पार्ट में इस तरीके से स्प्लिट करना है कि प्लस माइनस करके तो कितना आ जाए, टेन एक्स ही आ जाए, मल्टीप्लाई करके कितना आ जाए, सिक्सटीन एक्स स्क्वायर आ जाए। तो ऐसे कौन से दो नंबर लें, एट और टू ले लें, क्योंकि एट इंटू टू सिक्सटीन भी होता है और एट प्लस टू टेन भी हो जाएगा, ठीक है ना। तो एक्स स्क्वायर प्लस का एट एक्स प्लस का टू एक्स प्लस का सिक्सटीन, अब इन दोनों का एक पेयर, इन दोनों का एक पेयर, यहाँ से x कॉमन लिया तो x प्लस एट आ जाएगा, यहाँ से टू कॉमन लिया तो x प्लस एट आ जाएगा, ठीक है। अभी x प्लस एट और x प्लस टू ये दोनों आपके फैक्टर्स आ गए, फैक्टराइज हो गया जो क्वेश्चन आपको दे रखा था फैक्टराइज करने के लिए।
ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं अब। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे यहाँ कह रहा है सिंप्लीफाई करना है। फर्स्ट पार्ट आपको यहाँ पर दे रखा है x square minus nine upon में सिक्स एक्स प्लस एटीन। तो देखो न्यूमरेटर में मैं इसको नाइन को थ्री का स्क्वायर लिख देती हूँ और यहाँ से सिक्स कॉमन ले लेती हूँ तो एक्स प्लस थ्री बचेगा। अब आप देख लो, अच्छा एक चीज़ और, मैंने यहाँ पर एक जगह आइडेंटिटी यूज़ की थी और उस आइडेंटिटी को मैंने मेंशन नहीं किया है, तो मैं यहाँ मेंशन कर रही हूँ। मैंने a square minus b square के आइडेंटिटी यूज़ की थी, ए प्लस बी और ए माइनस बी। आपको हर जगह लिखनी है आइडेंटिटी, ठीक है। यहाँ पर यूज़ की थी ना तो मैंने लिख दी है। चलिए हम्म अब आप देखो यहाँ पर, यहाँ पर भी आपके पास एक आइडेंटिटी लग रही है। कौन सी आइडेंटिटी लग रही है? अगर मैं यहाँ लिखूँ वो आइडेंटिटी, तो a square minus b square की लग रही है, जो कि होती है मेरे पास ए प्लस बी और ए माइनस बी। देखा जाए तो यहाँ पर ए की वैल्यू एक्स है और बी की वैल्यू थ्री है, लग रही है ना न्यूमरेटर में। तो चलो लगाते हैं, ए प्लस बी मतलब x plus three, a minus b मतलब एक्स माइनस थ्री, नीचे सिक्स एक्स प्लस थ्री ऐसे ही रहने दो, ये इससे कट हो गया, तो फाइनली क्या बचा, एक्स माइनस थ्री अपॉन में सिक्स। यही आपका क्या है यहाँ पर आंसर है, ठीक है। था ना आसान पार्ट। चलिए सेकेंड वाले पार्ट पे आते हैं। सेकेंड पार्ट से पहले एक छोटा सा पार्ट मैं आपको देती हूँ होमवर्क क्वेश्चन का, जो आप मुझे क्या करोगे कमेंट करके बताओगे। जैसे कि अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि टर्म्स वाला भी आप लोगों ने मुझे कमेंट करके बताया था, है ना। चलिए अब आप मुझे इसकी वैल्यू बताइएगा, आइडेंटिटी यूज करके ही बताइएगा। फाइंड वैल्यू मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, तो 249 का स्क्वायर माइनस 248 का स्क्वायर। डायरेक्ट स्क्वायर मत निकालिएगा, आइडेंटिटी यूज करके बताइएगा। बहुत आसान सा क्वेश्चन मैंने आपको ये दिया है, ठीक है। कमेंट करके मुझे इसका आंसर जरूर बताइएगा। चलिए आते हैं वापसी हम अपनी वर्कशीट पर ही, जो एक क्वेश्चन हमारा रह गया था उसको यहाँ लिख लेते हैं पहले। X square plus three x plus two और यहाँ पर है आपके पास एक्स प्लस टू। चलो देखो, अगर आप ध्यान से देखो तो न्यूमरेटर में आपके पास तीन टर्म है, तो आप मिडल टर्म स्प्लिट कर सकते हो। मिडल टर्म स्प्लिट के लिए थ्री एक्स को इस तरीके से दो पार्ट में स्प्लिट करना है कि प्लस माइनस करके तो थ्री एक्स ही है, मल्टीप्लाई करके इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन आए, मतलब कि टू एक्स स्क्वायर आए, है ना। तो टू एक्स और वन एक्स ही ले लेते हैं फिर, ठीक है ना, क्योंकि वन प्लस टू थ्री भी हो जाएगा और टू इंटू वन करेंगे तो टू भी आ जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों का एक पेयर और इन दोनों का एक पेयर बनाएंगे, तो यहाँ से x कॉमन लिया तो x प्लस टू बचा। यहाँ कुछ कॉमन नहीं है, कोई बात नहीं, जब भी कुछ भी कॉमन ना हो तो वन कॉमन लिया करो, ठीक है, अंदर वही टर्म बच जाती, क्लियर। अब यहाँ पर एक चीज है, कई बच्चे इस x प्लस टू को ऐसे ही कट कर देते हैं, मतलब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ, आप लोग ऐसे कट कर देते हो, नहीं ये गलत है, ऐसे कट नहीं होगा कभी भी, ठीक है। आपको क्या करना है, पहले आपको यहाँ पर एक सेकेंड, ये लिखना है x plus one और x plus two. अब आपको यहाँ पर कट करना है। फाइनली आंसर आपका x plus one आ गया है, ठीक है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर टू का सेकेंड पार्ट। वर्कशीट छोटी सी थी, कंप्लीट हो गई, दो ही क्वेश्चन मिले थे सॉल्व करने के लिए, उनमें कुछ पार्ट्स थे, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया कॉमन कैसे करना होता है, रीग्रुपिंग कैसे करनी होती है, मिडल टर्म स्प्लिट कैसे करनी होती है और आइडेंटिटीज लगा के कैसे हम एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को फैक्टराइज कर सकते हैं, ठीक है। वर्कशीट अगर आपको अच्छे से समझ में आई होगी तो आप इसका आंसर मुझे ज़रूर कमेंट करके देंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट वर्कशीट नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.